Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपने आप को हील और पॉजिटिव ज़रूर कर रहे होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए आप ही की रिक्वेस्ट पे एक रीडिंग करने जा रही हूँ जिसका टॉपिक रहेगा third party reading. तो third party में व्यूअर्स क्या कुछ चल रहा है, आपके पर्सन third party के बीच में किस तरह की सिचुएशन है, चलिए देख लेते हैं। आपके पर्सन third party को लेके क्या सोच रहे हैं, क्या कुछ आपके पर्सन के मन में भी है, वो भी हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। सो ये रीडिंग जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रहेगी। यस, रीडिंग को आप एंड तक ज़रूर देखना क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें रीडिंग को जब आप एंड तक देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएंगी। रीडिंग से अगर आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और पर्सनल रीडिंग के लिए अगर आप चाहते हैं तो रीडिंग आप बुक करवा सकते हैं, बुकिंग का नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर है। चलिए देखते हैं आपके रिलेशनशिप में जो third party है और आपके पर्सन के बीच में क्या कुछ चल रहा है। So please divine universe angels please हमें बताएं, गाइड करें। मेरे व्यूअर जो इस रीडिंग को देख रहे हैं या देखेंगे, उनके पार्टनर और third party के बीच में क्या कुछ है, करंट सिचुएशन क्या चल रही है, डिवाइन एंजल प्लीज़ वो हमें बताएं। So we have a magician, moon, ace of cups. ये, अ, कार्ड मैं यहाँ से हटा रही हूँ लेकिन ये रीडिंग में कंसिडर करूँगी। लवर्स का कार्ड आया है, queen of wands, so we have knight of cups, ठीक है। बॉटम की एनर्जी आई है सिक्स ऑफ सिक्स कह रही हूँ, नाइन नंबर की एनर्जी है, नाइन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी यहाँ पर है। मैं इन कार्ड्स को क्लेरिफाई कर रही हूँ। ओके, बियॉन्ड इल्यूजन यहाँ पे है नाइन नंबर की एनर्जी, नाइन ऑफ पेंटिकल की। ओके, सारे कार्ड्स आपके सामने। सबसे पहले Viewers मैं यहाँ पे क्या देख पा रही हूँ, जो third party है ना आपके रिलेशनशिप में और आपके पर्सन के बीच में, यहाँ पे कुछ एनर्जी मुझे मिल रही है। एक सेकेंड जरा, हाँ, तो इनके बीच में क्या एनर्जी मिल रही है Viewers, यहाँ पे कुछ बातें हैं जो बतानी चाहिए थी रिलेशनशिप को लेके, वो नहीं बताई गई। साइड बाय साइड एक अनदर कनेक्शन है जो चल रहा था, ठीक है। Third party को, या फिर ये कहें कि आपके पर्सन को, अब देखो ये एनर्जी मैंने निकाली है, उनके कनेक्शन की एनर्जी निकाली है, इसमें थोड़े से हो सकता है कि आप लोगों को कंफ्यूजन भी लगे कि यार कौन कौन सा बंदा है, तो ये चीज़ें मैं आपको बाद में क्लियर करूँगी, पहले मैं इस चीज़ को क्लियर कर दूँ। चलो ये चीज़ मैं अभी क्लियर करती हूँ यहाँ पे। ओके क्लियर, तो चलो यहाँ पे मैं क्लियर करती हूँ। तो यहाँ पे Viewers क्या हुआ है कि आपका जो पर्सन है ना, इसके साथ में, आपके पर्सन के साथ में एक बात है जो third party ने यहाँ पे छुपाई है, और वो चीज़ है जैसे कहते हैं ना पेट में राज रख लेना, और उसको पेट का बड़ा पक्का इंसान है यार सामने वाला, कहते हैं इसके पेट से बात निकालना बड़ा मुश्किल है, है ना। तो वही कहीं ना कहीं हुआ है कि third party ने अपने पेट के अंदर कोई राज था जो छुपा रखा था, अब वो निकल गया बाहर, वो सामने आ गया है। आपके पर्सन के सामने आया, और जैसे ही आपके पर्सन के सामने आया, आपके पर्सन के तो होश उड़ गए। आपके पर्सन कह रहे हैं यार तुमने मुझसे झूठ बोला, तुमने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपाई कि तुम्हारी लाइफ में कोई और पर्सन भी है, तुम किसी और से बात भी करती हो या तुम किसी और के साथ में कनेक्शन में हो या तुम्हारे साथ में कोई और व्यक्ति भी रिलेशनशिप में चल रहा है साइड बाय साइड, तुम मुझे भी मूर्ख बना रही हो और तुम उसको भी मूर्ख बना रही हो। अब देखो मेल फीमेल कोई भी हो सकता है। तो मैंने तुम्हारे लिए, आपका पर्सन कह रहा है कि मैंने तुम्हारे लिए उस व्यक्ति को छोड़ दिया या उस व्यक्ति के साथ में मैंने अपने रिलेशन ख़राब कर दिए, और तुम मुझे बेवकूफ़ बना के या मुझे उल्लू बना के, मुझे अंधेरे में रख के तुम एक नया कनेक्शन भी लेके चल रही हो। यहाँ पे कोई गेम चल रहा है, कोई मजाक चल रहा है क्या? तुमने ज़िंदगियों को, रिलेशन को मजाक बना रखा है क्या?
तो यहाँ पर आपका जो पर्सन है ना वीवर्स, वो नाखुश नज़र आ रहा है, बहुत ज़्यादा। आपके पर्सन के साथ में ये जो घटना घटी है, इसने कहीं ना कहीं आपके पर्सन के जहन को हिलाया है, उसने उसके विश्वास को हिलाया third party ने। Third party से ऐसी उम्मीद नहीं थी। अब यहाँ पे third party third party जो है सफाइयाँ देती हुई नज़र आ रही है, वो ये कि वो मेरा सीरियस कनेक्शन नहीं है, जस्ट वो मेरा आ, मेरे लिए वो फ्रेंड है या फिर कुछ नहीं है, वो उसने मेरी सपोर्ट करी है मेरे बुरे वक्त में और मेरी लाइफ में इतने सारे अप एंड डाउन्स आए, उसने ही मुझे संभाला। तुम्हारे साथ में जब चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होती थी, चलती थी, तो वही व्यक्ति था जो मुझे संभालता था या संभालती थी। उसी ने मुझे हमेशा से मोरल सपोर्ट किया है। वो मेरी लाइफ में जस्ट एक फ्रेंड की तरह है, उस नथिंग एल्स, ठीक है। मैं उसे सिर्फ इसलिए बात करती थी, इसलिए बात करता था कि क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चली जाती थी जब तुम मुझसे दूर जाते थे। तो ये इस तरह की सिचुएशन है जो कहीं ना कहीं नज़र आ रही है। उसके साथ में मेरा कोई सीरियस अटैचमेंट नहीं है, लेकिन उन दोनों के बीच के जो चैट है वो आपके पर्सन ने पढ़े हैं। तो आपके पर्सन कह रहे हैं कि यहाँ पर अगर ये सब कुछ है तो ये चैट क्या है, ये सब कुछ तुम्हारे बीच में जो हो रहा है, ये जो फ़ोटोज़ वगैरह ये क्या है। तो आपके पर्सन व्यूवर्स यहाँ पे कहीं ना कहीं उस कनेक्शन के सामने आने से ये जो लवर्स की एनर्जी आई है ना, ये यूँ ही नहीं आई है, ये बहुत ही शॉकिंग एनर्जी है, जो कि आपका पर्सन कह रहा है कि यार मैंने तो तुमसे प्यार किया, मैंने तो तुम्हारे लिए सब कुछ किया और तुम्हारी नज़र किसी तीसरे पर्सन पे है, तुम मुझे भी चला रही हो, ये मुझे भी चला रहे हो, दूसरा भी पर्सन पर्सन तुम चला रही हो, ये चला रहे हो। तुम झूठ बोलती हो, तुम्हारे साथ तुम्हारे रिलेशनशिप उसके साथ नहीं है, मुझे तो साफ साफ नज़र आ रहा है तुम्हारे बीच में फिजिकल रिलेशनशिप है या तुम उनके साथ में कनेक्टेड हो। इस बातों को आपका जो पर्सन है वो एडमिट कर रहा है कि तुम मुझे बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ यहाँ पे नहीं बना सकती। ये एनर्जी देख रहे हो ना, थर्ड आई अवेकनिंग की एनर्जी है, जहाँ पे इंसान कॉन्शियस है, वो इंट्यूशनली चीज़ें नहीं बोल रहा है। उसके सामने आपका पर्सन कह रहा है मैंने ये देखा है, मेरे पास प्रूफ है, आंखों देखी बातों को झूठा मैं कैसे कह दूँ, मैंने तो ये चीज़ देखी है, मैंने तो ये चीज़ पढ़ी है, तुम मुझे और ज़्यादा मूर्ख नहीं बना सकते या नहीं बना सकते। तो ये चीज़ें हैं वीवर जो आपके रिलेशनशिप मतलब आपके third party relationship में यहाँ पे कहीं ना कहीं नज़र आ रही हैं। Third party definitely viewers यहाँ पर किसी ना किसी थर्ड पर्सन के साथ में इन्वॉल्व है। नहीं, third party की लाइफ में भी कौन थर्ड पर्सन है, तो third party की लाइफ में कितने पर्सन हो गए इन टोटल अगर देखा जाए तो दो पर्सन हो गए जो कि कनेक्शन में दिखाते हैं, जिनके साथ में मतलब एक रिलेशनशिप टाइप की जो एनर्जी वो नज़र आती है। ठीक है, आपका पर्सन यहाँ पे कहीं ना कहीं एक ऐसी एनर्जी में है जहाँ पर वो ये कह रहा है कि वो अब उसका विश्वास नहीं रहा third party के ऊपर। वो इस एनर्जी में है जहाँ पर आपका पर्सन कह रहा है कि मैं तेरे पे विश्वास नहीं कर सकता अब, या मैं तेरे पे विश्वास नहीं कर सकती। तो उसने अपने आपके जो पर्सन है उसने अपने आप को इमोशनली कहीं ना कहीं इस समय ब्लॉक कर रखा है आपके पर्सन ने।
तो उसने क्या करा है कि उसने अपने आप को आपके पर, जो third party है उसके साथ में एक इमोशनल लेवल पे एक जैसे डिटैचमेंट होता है ना, वो क्रिएट करा हुआ आपका जो पर्सन है वो मुझे नज़र आता है। या तो आपका पर्सन ही यहाँ पे third party से बात नहीं कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अपने आप को हर्ट नहीं दिखा रहा है। आपका पर्सन यहाँ पर अपने आप को बहुत ज़्यादा हर्ट दिखा रहा है। वो ये कह रहा है कि यार ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। Third party यहाँ पर Viewers देखो, रिलेशनशिप में third party की जो एनर्जी वो ये दिखा रही है कि जब third party का जो ये जो भांडा है जो कहीं ना कहीं फूटा है, यहाँ पर मैं ये नहीं कहूँगी फूटा है, फूटा नहीं कहूँगी बल्कि इसे गलत हो जाएगा कहना, सामने आया है। इंटेंशनली नहीं, नॉन इंटेंशनली third party इन चीज़ों को लेके अवेयर थी वो, क्योंकि कहते हैं ना पेट में बात छुपाना, तो इंसान वही छुपा सकता है बात जो कि छुपाना चाहता है, वो सामने नहीं लाना चाहता था। इस चीज़ को लेके क्योंकि वो बाय डिफ़ॉल्ट चीज़ें सामने आ गई हैं third party से जुड़ी हुई आपके पर्सन के सामने, तो third party यहाँ पर आपसे पर, आपके पर्सन से कहीं ना कहीं अपने इन चीज़ों को लेके माफ़ी मांग रही है। वो ये भी कहने की कोशिश कर रही है third party कि वो उसने जानबूझ के नहीं किया, जस्ट हो गया, ठीक है। उस समय उसको समझ में नहीं आ रहा था कुछ भी, दिमाग काम नहीं कर रहा था, वो बह गई है, बह गया, जो भी कह सकते हैं। तो अपने आप को कहीं ना कहीं इस समय इनोसेंट साबित करने की एनर्जी यहाँ पे चल रही है रिलेशनशिप के अंदर, राइट। तो आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं इस समय एक ऐसा समा क्रिएट करा जा रहा है जिससे आपके पर्सन कहीं ना कहीं अपने इस थॉट को भुला दे कि उनके साथ में चीटिंग हुई है, उनके साथ में गलत हुआ है। आपके पर्सन को ये एतबार दिलाया जा रहा है कि भाई आपका जो पर्सन के साथ में रिलेशनशिप है third party का, वो जस्ट और जस्ट उसी के बारे में सोच रही है, उसी को लेके सीरियस है, वो उसी को लेके अपनी लाइफ में कमिटेड है, वो उसी के साथ में अपना एक डिवाइन काउंटर पार्ट वाला जो एनर्जी है वो महसूस करती है, वो उसी से प्यार करती है, उसके दिल में जो एक पर्सन हो सकता है वो आपका पर्सन हो सकता है। तो third party Viewers यहाँ पर आपके पर्सन को ये कहीं ना कहीं एहसास दिलाने में लगी हुई है कि भाई देखो वो उसके लिए लॉयल है, वो उसी के लिए कहीं ना कहीं है, बट आपका जो पर्सन है उसका उसका मन इस बात को मानने के लिए तैयार यहाँ पे नहीं है। आपका पर्सन यहाँ पे क्या कहने की कोशिश कर रहा है कि जैसे कहना है कि हाँ बातें सुन तो रहा है या सुन तो रही है आपका जो पर्सन है, बट उसमें सस्पिशियस एनर्जी लेके चल रहा है, उसको एतबार नहीं हो रहा आपके पर्सन को, ठीक है। वो ये दिखा तो रही हैं आपके पर्सन की कहीं ना कहीं चलो ठीक है यार, देखती हूँ, जांचती हूँ, परखती हूँ, कहते हैं ना थोड़ी ढील देना, तो ढील देने वाली एनर्जी कहीं ना कहीं चल रही है, थोड़ी ढील दी जा रही है, लेकिन जैसे ही मौका मिलेगा उसे खींच दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपके पर्सन की तरफ से ये चीज़ें हैं जहाँ पर आपके पर्सन का जो दिमाग है पूरी तरह से उलझा हुआ है, उन चीज़ों में लेके कॉम्प्लिकेशन में है, जहाँ पर आपके पर्सन थोड़े से यहाँ पे मुझे चीज़ों को लेके जैसे कहते हैं ना एक हैवी एनर्जी मुझे नज़र आए कि क्या कर सकते हैं। तो उनके रिलेशनशिप में Viewers ये कुछ एनर्जी जो मुझे यहाँ पे चलती हुई नजर आ रही है। अब देख लेते हैं आपके जो पर्सन है वो इस कनेक्शन को लेके इन फ्यूचर किस तरफ लेके जा रहे हैं।
So we have Queen of Wands, we have Chariot, Nine of Pentacle की एनर्जी आई है, we have Justice and the Emperor. देखो Viewers, कहते हैं जब एक बात हो तो इसको इंसान इग्नोर कर ले, एक बार हो तो इग्नोर कर ले, दो बार हो तो इग्नोर कर ले, लेकिन अगर वो चीज़ें बार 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 हो रही हैं तो उनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। तो आपके पर्सन Third party के कनेक्शन को लेके इसी एनर्जी में मुझे आते हुए नजर आ रहे हैं। अभी तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं चीज़ों को मतलब इतना ज़्यादा सीरियस नहीं बना रहे, क्योंकि आपके पर्सन को भी कहीं ना कहीं देखो डर है, या फिर ये कहें कि उनको ऐसा लग रहा है कि वो उसके बिना में भी नहीं रह सकते, थोड़ा क्योंकि इमोशनल अटैचमेंट है, या फिर ये कहें कि वो आपकी तरफ रिटर्न बैक नहीं कर सकते कुछ लोगों को, तो यहाँ पे ये भी कॉम्प्लिकेशंस नज़र आ रही है। तो अभी आपके जो पर्सन है इग्नोरेंस की एनर्जी मुझे नज़र आ रहे हैं, यानी वो चीज़ों को जितना भी हो सके टालने की कोशिश कर रहे हैं, उस व्यक्ति को मौका देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो व्यक्ति जो है सुधर जाए, ठीक है। और सुधर जाएगी, ये सुधर जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, उसके लिए कॉम्प्लिकेशंस नहीं होंगी आपके पर्सन के लिए। लेकिन ऐसा नज़र आ रहा है कि एक दो बार तो आपके पर्सन चीज़ों को इग्नोर करेंगे, लेकिन उसके बाद में इनके लिए इग्नोर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इनके लिए चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड बहुत ज़्यादा हो जाएंगी और फिर आपके पर्सन की लाइफ में एक ऐसा टर्निंग पॉइंट यहाँ पर नज़र आ रहा है कि उनके सामने कुछ बहुत ही बड़ा आने वाला है सामने। ओके, तो कुछ ऐसा ज़रूर होने वाला व्यूअर जिसकी वजह से आपके पर्सन को अपने फैसले पे, जिस फैसले को लेने के लिए ये डिले कर रहे हैं, जिस फैसले को लेने के लिए ये कहीं ना कहीं चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, आखिरकार इनके सामने वही सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी जिससे ये डरते हैं। और डरते हैं Viewers तो आपके पर्सन फिर let go की एनर्जी में नहीं आएंगे, चल यार छोड़ एक बार और मौका दे दो, नहीं, फिर ये अपना फैसला लेंगे, फिर ये ऐसा फैसला लेंगे कि आर या पार का। तो आपके पर्सन का Viewers यहाँ पे आर या पार का डिसीजन वाला फैसला होने जा रहा है और ये कहीं ना कहीं डिपेंड करेगा खुद Third party के एक्शन के ऊपर। तो Third party की तरफ से कोई ना कोई ऐसी मिस्टेक यहाँ पे ज़रूर होगी जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है कि ये जो व्यक्ति है ये आसानी से मानने वाली है, मानने वाला तो नहीं है। वो आपके पर्सन से छुपा के थर्ड पर्सन जो है, थर्ड पर्सन को ही एंटरटेन ज़रूर करेगा, उसके साथ में रिलेशनशिप ज़रूर मेंटेन करेगा। जहाँ जहाँ आपके पर्सन के साथ में कुछ चीज़ें, क्योंकि अभी भी third party की लाइफ में third party है, तो उसके साथ में एक बातें शेयर करना, अपने पूरी लाइफ का जो अपडेट शेयर करना, चीज़ें और ज़्यादा शेयर करना, तो ऐसे शेयर करने की वजह से वो उसके कहीं ना कहीं नज़दीक आ चुकी है। तो वो अटैचमेंट वहाँ पे क्रिएटेड हो गया है कि जिसको third party खुद भी ब्रेक नहीं कर पा रही है। तो third party दोनों कनेक्शन को साथ में लेके चलेगी और यही चीज़ आपके पर्सन के साथ में आएंगी कि आपके पर्सन के वार्न करने के बाद में भी third party उन चीज़ों को नहीं मानेगी, वो उनके उन्हीं के decision को कहीं ना कहीं ओवर रूल करेगी और आपका पर्सन तब जाके ये decision लेगा कि नहीं, now is enough, that is end, ये अब एंड है, अब इसके अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं है। फिर आपका पर्सन third party को होल्ड करने की या रोकने की कोशिश यहाँ पे नहीं करेगा, जो आपके अकॉर्डिंग third party है। तो ठीक है, यहाँ पे third party की एनर्जी Viewers यहाँ पे समझ में आ रही है कि आपका पर्सन एक ऑब्जर्वर की एनर्जी में आ रहा है और इनके सामने डेफिनेटली ये चीज़ें आएंगी कि third party third party को नहीं छोड़ रही है, वो इनको जस्ट और जस्ट बेवकूफ़ बना रही है। तो ये चीज़ें Viewers यहाँ पे चल रही हैं, यानी कहीं ना कहीं जो अंधेरे में चीज़ें हैं वो उजाले में तो आएंगी ही आएंगी। इसीलिए मैंने बोला कि कुछ बड़ा ही होगा, बड़े लेवल पे होगा और फिर आपका जो पर्सन है Viewers वो ये फैसला लेगा ही लेगा कि अब उसको ये चीज़ें करनी ही होंगी, यानी एंडिंग करनी ही होगी अपनी लाइफ में। वो इस तरह से अपनी लाइफ को भी बर्बाद नहीं करेगा, क्योंकि आपके पर्सन का Viewers यहाँ पे ये जो फैसला है वो यूं ही नहीं आ रहा है, वो टावर के होने के बाद आ रहा है, जिसको आपका पर्सन बहुत समय से नज़रअंदाज ही कर रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं ये एनर्जी दिखाती है कि आग में इंसान जल रहा है। वो सब कुछ उसको लगता था आपके पर्सन को कि वो आपके पर्सन के अंडर कंट्रोल है, लेकिन उसके साथ में गेम हुआ है। ये व्यक्ति को साथ में समझ में आ जाएगा कि वो कहीं ना कहीं सिर्फ एक मोहरा था, चाल तो कोई और ही चल रहा था। तो ये चीज़ें आपके पर्सन के साथ में Viewers यहाँ पे होती हुई मुझे इन फ्यूचर नज़र आ रही हैं। तो ये है रीडिंग आप लोगों के लिए, जो यहाँ पर आप लोगों के लिए भी कहीं ना कहीं हो सकता है कुछ लोगों के लिए शॉकिंग हो, कुछ लोगों को ऑलरेडी पता ही हो कि हाँ भी इस व्यक्ति की लाइफ में भी कोई व्यक्ति है। कब तक होगा ये, ये क्वेश्चन आप लोगों की तरफ से आ सकता है कि कब तक होगा ये, कि कब तक आपके जो पर्सन ओवरकम करेंगे। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स हमें बताएं कब तक होगा ये, इनके पर्सन इनके पास में लौट के जो आएंगे वापस, कब तक होगा ये। एक्चुअल में हमारे दिमाग में जो क्वेश्चन है वो ये कि ये जो आपके पर्सन का जो decision है एंडिंग का, ये कब तक होगा, third party connection ending का। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स बताएं कि इनके पर्सन ये मूव ऑन की एनर्जी कब तक करेंगे third party connection से।
हम्म। देखो व्यूअर्स, यहाँ पर आप लोगों के लिए मुझे मार्च अप्रैल की एनर्जी मिल रही है कुछ लोगों के लिए, यानी कि आपका पर्सन जो है, इतनी मैंने बोला ना कि थोड़ा टाइम लगेगा इसके अंदर, क्योंकि ये अभी इग्नोरेंस, इग्नोरेंस की एनर्जी पर वॉच आउट फुली रख रहे हैं। जैसा दिखा ये नहीं कि उन पे वो उन चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन आपका पर्सन कनेक्शन में ध्यान तो दे रहा है। तो उसके सामने ये चीज़ें मे बी आपके रिलेशनशिप में आपकी तरफ आने की जो एनर्जी बनेगी मार्च अप्रैल की बनेगी, ठीक है। तो आप इतना टाइम आपको मे बी कुछ लोगों के लिए लग सकता है, डेफिनेटली इतना टाइम लग जाएगा, क्योंकि आपका पर्सन अभी इमोशनली कहीं ना कहीं उस व्यक्ति से अटैच है, इसीलिए कहीं ना कहीं उसकी इतनी गलतियां होने के बाद में भी उस गलतियों को माफ़ कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। तो एक कहते हैं ना, एक चीज़ का घड़ा भर-, भरता है और वो फटता है, तो वो एनर्जी आप लोगों के लिए मुझे मार्च अप्रैल की मिल रही है। मार्च बेसिकली आप लोगों के लिए मोस्ट सिग्निफिकेंट मंथ रहेगा, यहाँ पे एक टर्निंग पॉइंट रहेगा, जब होली जलेगी आपकी लाइफ में बहुत कुछ होगा। तो कुछ ऐसा टाइम व्यूअर्स मुझे आप लोगों के लिए दिख रहा है। तो इस टाइम में आप लोगों को थोड़ा सा देख लो, प्रेयर वगैरह कर लो, मैनिफेस्टेशन कर लो, जो भी है जल्दी हो जाए ये चीज़ें तो ज़्यादा बेहतर है, है ना। तो यह है व्यूअर्स आप लोगों के लिए रीडिंग। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई है तो इस रीडिंग को ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। पर्सनल रीडिंग के लिए व्यूअर्स आप वीडियो में दिए हुए नंबर पे अप्रोच कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। टिल देन अपना ध्यान रखें, खुद को हील रखें, पॉजिटिव रखें। सो बाय बाय, टेक केयर।